दोस्तों, अगर आप भी शिहाब भाई की हर अपडेट को जानना चाहते हैं, उनको पसंद करते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। शिहाब भाई जो हज सफ़र के लिए निकले हुए हैं, उनसे हर कोई मिलने के लिए बहुत उतावला हो रहा है। वहीं पर ये बच्ची भी इनसे मिलने के लिए बहुत उतावली थी और मिलते ही वो रो पड़ी। क्यों रो पड़ी, ये जानने के लिए वीडियो में बने रहें। शिहाब भाई जो हज सफ़र के लिए निकले हुए हैं और आज उनके बासठ दिन पूरे हो चुके हैं, वो राजस्थान के आगे भी निकल चुके हैं। कल वो लूनावाड़ा में थे और आज वो उसके आगे चले गए हैं। अभी हम आपको यहाँ का नज़ारा दिखाएंगे कि कहाँ, यहाँ पर जैसे ही वो आए हैं तो यहाँ लोगों की भीड़ कैसे जमा हो गई है। रोड में ही लोगों ने, गाड़ियों के अंदर बैठे ही लोगों ने ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें लगानी शुरू कर दी और शिहाब भाई सबसे मिलते मिलाते ही आगे बढ़ रहे हैं। वहीं पर एक बच्ची इनसे मिलने के लिए आई। शिहाब भाई से मिलने जब वो आई तो शिहाब भाई ने उसे बहुत ही उससे गले लगाया और बच्ची से पूछा कि बच्ची कैसी हो, तो ये बच्ची रो पड़ी और बच्ची ने शिहाब भाई से ये भी कहा कि शिहाब भाई से कि मेरे घर वालों के लिए और मेरे लिए और हम सब के लिए आप वहाँ खाना काबा पहुँच कर दुआएं करिए। इस बच्ची की तरह हम सब की यही तमन्ना है कि अल्लाह पाक शिहाब भाई खैरियत से अपने सफ़र में पहुंच जाएं और हम सब के लिए दुआएं करें कि अल्लाह हम सब को हमेशा हिफाजत में रखे, गुनाहों से महफूज रखे और हर बलाओं से, हर मुसीबतों से महफूज रखे, कोरोना ऐसी महामारी से हमेशा महफूज रखे। अल्लाह उन्हें इस सफ़र में कामयाबी दे, आमीन। शिहाब भाई की हर छोटी छोटी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए।